एक समय की बात है जब एक सुंदर जंगल में हाथियों की एक बड़ी सामुदायिक पाठशाला थी। यह पाठशाला हाथियों के लिए विशेष रूप से डिजाइन की गई थी, जहां वे अपनी शिक्षा और साहित्य की ज्ञान बढ़ा सकते थे। इस पाठशाला का प्रमुख शिक्षक था हाथी राजू। राजू हाथियों के लिए एक अद्वितीय शिक्षा प्रणाली विकसित करने के लिए प्रेरित था। उसका लक्ष्य था हर हाथी को उनकी शक्तियों को सही तरीके से पहचानने और उन्हें सामाजिक और आर्थिक संदर्भ में समझने में मदद करना। एक दिन पाठशाला में एक नई छात्रा हाथिनी मीना आई। मीना बहुत होशियार थी, लेकिन उसमें आत्मविश्वास की कमी थी। राजू ने उसके प्रति विशेष ध्यान देना शुरू किया और उसे उसकी कमियों को सजग करने के लिए प्रेरित किया। राजू ने प्रति विषय में मीना को मदद करने के लिए विशेष अभ्यास और गतिविधियों का आयोजन किया। वह उसे साहित्य, गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में माहिर बनाने के लिए मार्गदर्शन प्रदान करते रहे। मीना मेहनती और उत्साही बनी और उसने हर विषय में उत्कृष्टता प्राप्त की। उसकी मेहनत, aatm-samarpan और राजू के मार्गदर्शन के परिणामस्वरूप वह पाठशाला की सबसे उत्कृष्ट छात्रा बनी। समय के साथ मीना ने अपनी कमियों को पहचाना और उसने अपनी सामर्थ्य को बढ़ाने के लिए कठिन परिश्रम और संघर्ष किया। उसने हर मुश्किल का सामना किया और खुद को साबित किया कि भविष्य में सफलता पाने के लिए आत्मनिर्भर बनना आवश्यक है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हर व्यक्ति में कुछ खास छवियां होती हैं और अगर हम अपनी कमियों को सही दिशा में प्रवृत्ति करें तो हम किसी भी चीज़ को प्राप्त कर सकते हैं। सही मार्गदर्शन और मेहनत से हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं। कृपया वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।